हलो नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्तान हाई कोट LDC का सेलेक्शन लेने के लिए हमें कौन से किताबे पढ़नी चाहिए चुंकि समय भी काफी कम हो और शायद नवंबर के असपास एक्जाम हो जाए तो उसके लिए उस हिसाब सेमें प्लानिंग बनानी और कौन-कौन से किताबे पढ़नी है ताकि हमारा सिलेबस जल्दी से जल्दी कवर हो सके तो वो ही किताबे मैं आपको आज इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ तो बहुत अच्छी वाली वुक्स न बताऊंगा। जिससले मार्क्स अगर आपनी किताबे पढ़नीए न तो मार्क्स तो आफके मतलब टॉप लेल के आने वाले है लेकिन आपके कितने भी marks बहले जादा आजाओ लेकिन अगर आपने अभी तक टाइपिंग अगर शुरू नहीं किये तो marks आपको exam के अंत में जाकर धोका भी दे सकते हैं क्योंकि दूसरे exam की तुलना में अपने ये high quote LDC की जो typing है वो थोड़ा सी tough पढ़ती है speed भी बहुत जादा मांगी जाती है है ना तो आप typing आस्ते शुरू कर देना हिंदी और English की ठीक है बले आदे आदा गंटा करो जो भी करो पर कहीं ना कहीं से join जरूर कर लेना आप चलिए मैं आपको बताता हूं फटाफट बुक्स तो हमारे कुछ जो syllabus जो है कुछ इस परकार से दे रखा है हिंदी के topics दे रखे हैं ये English के दे रखे हैं और ये तीसरा जो topic है जनरल नॉलेज का है तो काफी लंबा चोड़ा सब्जेक्ट वगर नहीं तीन सब्जेक्ट हमको इन पर focus करना है तो हम cover कर सकते हैं ठीक है और जो expert है वो तो कहीं से भी पढ़े कोई दिक्कत नी हां लेकिन ये वीडियो जो beginners हैं मतलब कौन से किताप पढ़नी चाहिए उनको जिससे कि वो selection के नजदीक पहुंच सकते हैं तो वो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें तो अगर आप हिंदी कहां से पढ़ सकते हो तो हिंदी के अंदर देखो अगर आपको अभी थोड़े कमजोर होगर आप हिंदी इससे पहले आपने नहीं पढ़ रखी है तो सबसे इसे यहां से शुरुवात कर सकते हैं और अपने हिंदी को वापस जगा सकते हैं इस वाली बुक से ठीक हैं शुरुवात यहीं से कर लो और उसके बात क्या करना है आपको उसके बाद चुंकि समय को देखते हुए हमें थोड़ी सी तैयारी करने पड़ेगी तो सबसे पहले शुरवात इस वाली book से कर लिए ऐसको पढ़ लिया या फिर इसका जैसे कोई सब एक topic आपने संधी पढ़ लिया जस्त उसके बाद आपको क्या करना है इस वाली topics में से दिशा वाली जो किताब है देखो हिंदी वाली है फिर कुणसे तो यहां से जैसे आपने संधी पढ़ ली उसके बाद आप इस वाली बुक को उठाईए और इसमें से प्रशना अंसर जो है अपने प्रशना अतर लगाईए आपको बहुत ही अच्छे से वो टॉपिक कवर हो जाएगा जब आप ऐसे करके अपने सिलेबर जरू साथ में लेकर बेटना कि मैंने संधी पढ़ ली टिक लगा दिया इधर से भी पढ़ ली टिक लगा दिया ठीक है उसके बाद अगर आपको समय मिल जा और एक्जामपल्स पढ़ने हो बहुत ज़ादा यहाँ पर जैसे हो सकता है मुहावरे मानलो सोई दे रखें ठीक है कुछ मुहावरे यहाँ पर आपके प्लस होके तो कुल मिलाकर जैसे आपने 300 मुहावरे पढ़ ले लेकिन आपको लगता है आपको समय और और पढ़ना चाहिए आपको ठीक है लेकिन यह आप लास्ट में पढ़ना ठीक है पहले दो किताबे कवर कर लो उसके बाद थर्ड जब आपके पास दोनों किताबे कवर हो गई हैं तो थर्ड पर आ जाना रागो प्रकाश की हिंदी तो तीन किताबे हो गई हैं तो इंगलिश की बात करें तो इंगलिश में सबसे बैस्ट आपके लिए यहीं रहेगा कि आप इंगलिश के और जो सिलेबा से उसके अंदर टॉपिक जैसे टैंस दे रखा है टैंस आप गया यूटूब पर आपने सर्च किया जिस भी टीचर से आपको समझ में आ रहा है टैंस टॉपिक ठीक है आप खुछ समझ जोगी हां कि जो पढ़ा रहा है वो आपको समझ को निए आरा कुल मिला कर वहां से आप तॉपिक देखकर फिर वहीं एंगलिश एग्जाम रिव्यू दिशाव यहां से फोलगा ना टैंस इदर से पढ़ लिया ठीक है और यहां पर आ गए हम और यहां से हमने करना स्टार्ट कर दिया इससे आपको यह पता चल जाएगा कि आपने जो अभी तक पढ़ा था टैन्स वाला टॉपिक क्या वह उसके आंसर जो एक्जाम में आने वाला आपका हाई कोड़ लीसी में आपसे सॉल्फ हो भी रहे हैं या नहीं हो रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया रहेगा यह वाला कॉंसेट उसके लब अगर आपको बुक्स क पढ़ा ठीक है और यहां पर दिशा पर आकर आपने लगा दिया ना कर पेपर और सॉल्फ हो रहे हैं आपसे समझ लो बहुत बढ़िया चीज हो रही है फिर उसके अलावा आप केडिक एमपस खरीज सकते हैं राजस्तान जीके वाली चीज राजस्तान जीके में तो यह दो अपलोड करा था था थोटे दिन पहले ही तो उसमें मैं आपको बताया था कि किस किस टॉपिक से कितने कितने प्रशन पूछे गए हैं ना वो चीज इसके अलावा आप सिखवाल की मांचित्रावली खरी सकते हैं इसका benefit क्या है इसमें साथ में मैप दे रखा जिससे आपके इंटरफरस में राजस्तान का इंटरफरस को एक भी प्रशन नहीं मिला मेरे को तेरा प्रशन तो अपने इंडियान करेंट से थे और तीन प्रशन वर्ल्ड करेंट से थे आप इसला पेपर देखना एक बाल इसके अलावा आप इसमें लक्षे के जो किताब है हाई-कोट- आप लक्षे वाली तो बहुत अच्छी बुक है या फिर अपने सुभास चारण सर वाली चेटक वाली जो पुक आती है कंप्लीट गाइड के साब से वह भी आप खरी सकते हो ठीक अलग-अलग के साब लेकिन आप दिशा वाली किताब तो जरूर खरीदना तीनों के अंदर क्योंकि यह रामबान किताबें यह समझ ली जाप मैंने पढ़ी हैं और एक्जाम जब दोगे न आप या फिर पुराना पेपर दोगे तो आपको पता चल जाएगी कि प्रशन तो यहीं पर ही मिल रहे हैं जेटेज पिछले वाले तो 70-80% काम कर देती है यह बुक्स आपका इसके लाव current affairs तो current affairs तो देखो आप YouTube से आराम से जिसको भी जहां से पढ़ते हो YouTube वगरा से आप current affairs तैयार कर सकते हो इसमें इंडिया current बहुत अच्छे से तैयार करना और खास कर के देखो खेर कोर्ट का पेपर है तो कोर्ट के प्रशन बहुत पूछे गई थे बिछले paper के अपने सुप्रीम कोट के तो काफी प्रशन थे उसके अंदर इस से रिलेटेड कोई विधिक सेवा प्राधिकरान वगरा कहां है है ना ऐसे प्रशन भी पूछे गए थे इसके अलवा बुक कौन से खरी सकते हो आप तो मुमल का जो वार्शी कांक आता है है ना अभी थोड़ा अगर सितमबर अक्टूबर तक अगर नवंबर में पेपर हो रहा है तो हमें लगबख सितमबर तक की तो पढ़ने ही पढ़ेगी पूरी ठीक है तो यूटूब से भी आप करेंट अभी से पढ़ना शुरू कर दो और टाइपिंग जरूर शुरू कर देना क्योंकि टाइप बुक्स आशा करतों आपके बहुत ही काम का वीडियो साबित होगा मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जय हिन जय भाद